नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों आज हम आपके लिए लेके आए हैं part 2 trainee marketing 2019 solved question paper of National Seeds Corporation Limited. और दोस्तों आप वीडियो की लेंथ पे मत जाइए कि वीडियो की लेंथ लंबी बन रही है या कैसा हो रहा है, because दोस्तों मैं आपके लिए डिटेल एनालिसिस और डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ आपको एक्सप्रेस कर रहा हूं ताकि आपको ज़्यादा पढ़ने की जरूरत ना पड़े और जो भी एक्स्ट्रा कंसेप्ट हैं वो यहीं पर आपके क्लियर हो जाएँ। So it will be easy for you to grab your rank and your post. दोस्तों और कोई विदाउट एनी टाइम गंवाए हुए स्टार्ट करते हैं अपने सेशन। तो
दोस्तों आज की सेशन का फर्स्ट क्वेश्चन है कि 21 है आज की सेशन का जो first question, which one of the following is not a measure of the income inequality. तो इनकम इनइक्वालिटी का मेजर क्या नहीं है? पेरेटो इंडेक्स, लोरेंज कर्व और गिनी कोफिशिएंट और स्ट्रेट लाइन मेथड। अगर आपने मेरा लास्ट जो मैंने वीडियो देखी थी, मैंने आपको बोला था कि भाई डेप्रिसिएशन जो मेथड होते हैं वो होते हैं स्ट्रेट लाइन मेथड, और इसके अलावा जो पेरेटो है, लोरेंज है, ये गिनी है, ये सब जो मेथड हैं ये आपके इनकम इनइक्वालिटी के मेथड हैं। तो ऑप्शन 21 का option D is the right answer, which is straight line method is not method of income inequality but is a method of to calculate the depreciation. ठीक है, फिर आते हैं क्वेश्चन 21 की आरबीआई की जो मेथड है, जो क्रेडिट कंट्रोल है, उसमें उसकी जो क्लासिफिकेशन है वो किस हिसाब से होती है। उसकी क्लासिफिकेशन होती है quantitative, qualitative, fiscal, monetary, rural, urban और ओपन एंड क्लोज्ड। तो option 1 is the right answer, क्योंकि दोस्तों जो quantitative and the qualitative control होते हैं, जो कि आरबीआई की जो मॉनेटरी पॉलिसी या क्रेडिट कंट्रोल की पॉलिसी आपके पास आती है, तो उसमें आता है कि CRR, SLR, आपकी रेपो रेट, ये रेट सब आते हैं, काफ़ी आते हैं। और जो क्वालिटी में होते हैं, या तो आप सीयू कर दीजिए उसको, या आपको मॉरल ऑब्लिगेशन लगा दीजिए, ये सब आता है कि क्वालिटेटिव कंट्रोल में आता है। सो क्वेश्चन 22 का है option A is the right answer. ठीक है, फिर आते हैं दोस्तों रानीखेत डिसीज। ये यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बताऊंगा आपको, जो आपके जो इंपॉर्टेंट डिसीज होगी। ठीक है, रानीखेत डिसीज होते हैं दोस्तों आपको किस में होते हैं? Cattle, fish, pig, poultry. दोस्तों रानीखेत हैं वो है आपके पोल्ट्री की डिसीज़ है, बहुत ही डेंजर डिसीज़ है, तो इंपॉर्टेंट होगी। और इसके अलावा एक और डिसीज होती है दोस्तों मैरेक डिसीज़। जो मैरेक डिसीज एंड रानीखेत डिसीज ये दोनों होती हैं दोस्तों वायरल डिसीज होती हैं। ठीक है, ये पोल्ट्री में सबसे इंपॉर्टेंट डिसीज़ हैं और ख़तरनाक भी। और इसके अलावा अगर देखा जाए जनरली होता है पोल्ट्री में होता है विटामिन खिलाते रहते हैं। ठीक है, तो उसमें होता है कि जो विटामिन की डेफिशिएंसी भी इनको होता है। अगर बात करूँ मैं क्रेजी चिक डिसीज़ की, क्रेजी जो चिक डिसीज है ना दोस्तों, ये होती है आपकी विटामिन ई की डेफिशिएंसी से। किसकी डेफिशिएंसी से? विटामिन ए की डेफिशिएंसी से। और अगर बात करूं मैं कैनेबलिज्म की, तो कैनेबलिज्म भी देखने को मिलता है, जो कि सोडियम क्लोराइड यानी कि नमक की डेफिशिएंसी से आपको चिक्स में देखने को मिल जाती है। और दोस्तों ये तो होगी आपकी डेफिशिएंसी की। What about your toxicology? Means अगर कोई आपके अगर कोई मेटल कोई अगर कोई भी न्यूट्रिएंट टॉक्सिक हो जाए या एक्सेस हो जाए तो क्या होगा? मान के चलिए आपकी जो सिलेनियम टॉक्सिक हो जाते हैं ना, उससे एक इंपॉर्टेंट डिसीज या डिसऑर्डर होता है कि आपका जो होता है डंगला एंड एल्कली।
दंगला एंड एल्कली डिसीज होती है जो आपकी सिलेनियम टॉक्सिसिटी से होती है, ठीक है। ये होगा क्वेश्चन 23 पोल्ट्री का। और इसके अलावा अगर हम बात कर रहे हैं कि मैनी कंसेप्ट में एक क्वेश्चन में कवर करने जा रहा हूँ तो और सबको क्यों छोड़ा जाए, तो सबसे पहले मैं कैटल की जो डिसीज़ होंगी उसके बारे में बताऊंगा। इसमें जो इंपॉर्टेंट डिसीज़ होती है वो होते हैं आपके वायरल, ठीक है। वायरल क्या होती है दोस्तों, एक होती है FMD होती है, mean foot and mouth disease, ठीक है, खुर्रा डिसीज बोलते हैं, ठीक है। और होती है कि रिंडर पेस्ट, रिंडर पेस्ट को बोलते हैं दोस्तों हम कैटल्स प्लेग, ठीक है, क्या बोलते हैं, कैटल्स प्लेग। ये जो दोनों डिसीज होती हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीज हैं, डेंजरस डिसीज हैं, इसलिए मैं आपको बता दिया कैटल्स में। इसके अलावा अगर फिश की बात करें तो फिश में दोस्तों अगर जो इंपॉर्टेंट डिसीज है वो है कि वेलवेट डिसीज और एक होती है दोस्तों स्विम ब्लैडर, ठीक है, वेलवेट डिसीज और एक होता है स्विम ब्लैडर डिसीज। ये डिसीज होती है जो कि फिश में कॉमन होती है, देखने को मिलती हैं। और पिग की अगर बात करूँ, स्वाइन में अगर बात करूँ, जनरली होता है कि स्वाइन फ्लू जैसे कि H1N1 हो गया। और दोस्तों एक क्वेश्चन यहाँ से मैं पूछूँ आपसे कि जो बर्ड फ्लू है वो किससे होता है, वो H1N1 से किससे होगा, वो है दोस्तों H1N5। ध्यान रखिए H1N1 आया तो स्वाइन फ्लू, H1N5 आ गया आपके पास तो आपका है बर्ड फ्लू, ठीक है। यहाँ से कंसेप्ट क्लियर हो गए। अब आ गए दोस्तों आगे नेक्स्ट पे आ गए, the most commonly used economic tool for the project evaluation is cost benefit analysis, internal rate of return, NPV means net present value, pay back method. तो दोस्तों हमारा जो प्रोजेक्ट इवेल्युएशन के ये सब के सब मेथड होते हैं, लेकिन the most commonly use होता है आपका इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न, ठीक है। Internal rate of return is the most commonly use होता है क्योंकि उस टाइम पे क्या होता है कि आपके जो NPV होते हैं वो जीरो हो जाती है, ठीक है। तो वो आ गया IRR। तो internal rate of return is the most commonly use tool for the project evaluation. फिर आता है average product is equal to marginal product. दोस्तों ऐसा होता है इनके बीच में रिलेशन कि एवरेज ये हो गया मार्जिनल प्रोडक्ट हो गया, ये हो गया एवरेज प्रोडक्ट हो गया, ठीक है। एवरेज प्रोडक्ट कभी भी नेगेटिव नहीं होगा। तो जो एवरेज प्रोडक्ट और मार्जिनल प्रोडक्ट एक दूसरे के जो इक्वल कब होंगे दोस्तों, जब वे एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे, यानी कि एक दूसरे के इक्वल होंगे, यानी कि इंटरसेक्शन पॉइंट पे एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगे और आपके पास जो मार्जिनल प्रोडक्ट है वो एवरेज प्रोडक्ट के इक्वल हो जाएगा। और कहाँ पे होंगे, जहाँ पे AP is maximum, means average product आपको जहाँ पे मैक्सिमम होता है वहाँ पे आपका मार्जिनल प्रोडक्ट और एवरेज प्रोडक्ट जीरो होता है, और MP जो होता है वो यहाँ पे मैक्सिमम होता है, ठीक है। ध्यान रखिए MP maximum पहले होता है इनके इक्वलिटी से, और जो यहाँ पे AP और इक्वल टू MP होता है वहाँ पे एवरेज प्रोडक्ट मैक्सिमम हो जाता है। वेयर MP equal to 0, यहाँ मैं बता देता हूँ जब जहाँ आपकी MP 0 हो गया वहाँ पे एक और कर्व होता है दोस्तों जो कि TP बोलते हैं, यानी कि टोटल प्रोडक्ट कर्व बोलते हैं, वहाँ पे टोटल प्रोडक्ट आपका मैक्सिमम हो जाएगा। MP 0, total product equals to maximum, AP maximum, then AP equals to MP, ठीक है।
यहाँ से ये जो कंसेप्ट ये क्वेश्चन आते हैं मैंने आपको बता दिए इस कंसेप्ट से, ठीक है। फिर आते हैं दोस्तों the term oligopoly means two buyers, more two or more buyers, only single seller, two or more sellers of community, large number of seller. दोस्तों ओलिगो मीन्स होता है फ्यू, ठीक है। तो दोस्तों two or more sellers are right answer, mean जो सेलर्स होते हैं ना वो ये दो या दो से ज़्यादा होते हैं, उसको बोलते हैं हम ओलिगोपोली, ठीक है। और इसी के अलावा अगर बात करें लार्ज नंबर ऑफ सेलर्स की दोस्तों, तो लार्ज नंबर ऑफ सेलर्स किस में देखने को मिलते हैं आपको? जो परफेक्ट कंपटीशन होते हैं ना, लार्ज नंबर ऑफ क्या बोलते हैं, large number of sellers and buyers देखने को मिलते हैं। एक इनमें जो स्पेसिफिक टर्म बोलते हैं, एक होते हैं मोनोप्सोनी, ठीक है। मोनोप्सोनी क्या होता है दोस्तों कि जो आपका जो सेलर्स होते हैं ना वो एक सॉरी जो आपको बायर होते हैं ना वो एक होते हैं, कि एक ही बायर आपकी जो मार्केट में वो सब के सारे के सारे लिए जा रहे हैं, ठीक है, वो होता है आपका मोनोप्सोनी। और इसके अलावा एक और टर्म बोलते हैं बायलेटरल मोनोपोली, वेयर एक सेलर होता है और एक ही आपका जो होता है बायर होता है, वो होता है आपका बायलेटरल मोनोपोली। जहाँ PSONYI समझ लेना ये किसकी बात की गई है, लास्ट में जो है वो की बात की गई है आपके किसकी, कस्टमर की, ठीक है। यानी कि एक सेलर होता है एक बायर होता है, यानी कि इसके बायर की बात की है। जहाँ पे आपका पोली वगैरह आ जाए, यहाँ पे आपकी बात की है सेलर की। तो बायलेटरल मोनोपोली हो गया, मोनोप्सोनी हो गया और ओलिगोपोली हो गया कि फ्यू सेलर्स यानी कि two or more sellers are there, ठीक है। ये हो गया आपका ओलिगोपोली का मतलब। Then आते हैं दोस्तों FOB in international trade stand for free on board, freight in unit box, food on board, ये हो गया दोस्तों फ्री ऑन बोर्ड यानी कि 27 का option 1 is the right answer. जो इंटरनेशनल ट्रेड में एक टर्म होती है दोस्तों FOB means free on board, याद रखिएगा, ठीक है। स्ट्रेट आंसर है, कोई एक्सप्लेनेशन की नीडेड नहीं है, जहाँ पे नीडेड होगी मैं आपको करता जाऊंगा। Which one of the following is not the instrument for the credit control? Bank rate, open market operation, variation in cash reserve, subsidy. दोस्तों ये सब है ना जो बैंक रेट और जो कैश रिजर्व है, ये सब आपको कंट्रोल, क्रेडिट जो कंट्रोल है उसके मेथड होते हैं। जो सब्सिडी होता है वो कोई मेथड नहीं है क्रेडिट कंट्रोल को, ये तो बल्कि और बाकी आप क्रेडिट देने के लिए होते हैं। तो क्रेडिट कंट्रोल की जो मेथड होगी जो क्या आ गई, bank rate, open market operation and variation in the cash reserve. Bank rate में आपका SLR और ये काफ़ी आते हैं। बैंक रेट में अगर बात करें जैसे कि repo rate, reserve repo rate, bank rate अलग अलग है, ठीक है। तो ये सब हो गए आपके क्रेडिट कंट्रोल के मेथड, और जो सब्सिडी है वो एक क्रेडिट कंट्रोल का मेथड नहीं होता है। यहाँ पे आपका 20th question खत्म। और इसके साथ आपका जो इकोनॉमी का शायद मेरे को syllabus था, यहाँ यहीं तक जो क्वेश्चन थे, जो मेनली क्वेश्चन थे यहाँ तक आ गए। उसके बाद डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट के क्वेश्चन स्टार्ट हो गए। तो उसमें आप क्वेश्चन स्टार्ट हो गए मेरे को सोइल साइंस से।
फर्टिलाइजर की बात की है तो urea contains 40% nitrogen, 46% nitrogen, 50% nitrogen, 52% nitrogen. दोस्तों यूरिया होता है 46% नाइट्रोजन। क्या होता है दोस्तों? 46% nitrogen present in the urea. अब यूरिया की बात आ गई तो दोस्तों जो इंपॉर्टेंट फर्टिलाइजर हैं वो तो आपको पता ही होनी चाहिए, जैसे कि DAP। DAP में क्या होगा दोस्तों, क्या क्या है? फॉस्फेट तो होगा, इसके अलावा कुछ और भी है, यस नाइट्रोजन भी है। इसमें दोस्तों 18% नाइट्रोजन होता है और 46% आपका फॉस्फेट होता है, ठीक है, यानी फॉस्फोरस होते हैं। DAP की ये है। अगर SSP की बात करूँ तो SSP की बात करूँ दोस्तों वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, सिंगल सुपर फॉस्फेट है। उसमें क्या क्या होता है? उसमें होता है दोस्तों आपका P, calcium and sulphur. ये जो दो तीन फर्टिलाइजर हैं इनकी जनरली पूछी जाती है कंपोजिशन। तो फॉस्फोरस इसमें 16 होती है, कैल्शियम इसमें 19 होता है और सल्फर इसमें 12 होते हैं। वैसे देखा जाए तो वैसे कैल्शियम इसमें ज़्यादा है वैसे देखा जाए तो, और नाम और काउंट इसको करते हैं फॉस्फेटिक में, सोचने की बात है, ठीक है, सोचिएगा। बट आपके सामने अब इसकी कंपोजिशन आ गई 16, 19 और 12, ठीक है। कैल्शियम 19, सल्फर 12 और फॉस्फोरस 16, ये इंपॉर्टेंट हो गया। और एक और इंपॉर्टेंट होता है कि दोस्तों KNO3 होता है और NH4NO3। जो KNO3 होता है उसमें भी दोस्तों जो नाइट्रोजन होती है वो होती है 13, और जो 46% हो जाती है उसमें क्या हो जाती है आपकी क्या बोलते हैं क्या के पोटेशियम, ठीक है, पोटैश, ठीक है। KNO3 आपके उसमें KNO3 में आपको 46% पोटैश और 13% नाइट्रोजन हो जाते हैं। और एक बहुत अगर नाइट्रोजन नाइट्रेट की बात करूँ, एक नाइट्रेट का बहुत इंपॉर्टेंट पूछा जाता है कि NH4NO3 में नाइट्रो अमोनिकल फॉर्म में और नाइट्रेट फॉर्म में कितनी नाइट्रोजन है। तो दोस्तों एक अमोनिकल फॉर्म टोटल इसमें होती है दोस्तों 33% नाइट्रोजन, और उसमें से भी हाफ होती है अमोनिकल फॉर्म में और हाफ होती है आपको नाइट्रेट फॉर्म में, और ऑल ओवर होती है कि 33% आपके पास नाइट्रोजन इसमें प्रेजेंट होती है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको बता दिए। और इसी के साथ अब चलते हैं हम थर्ड क्वेश्चन 30 पे। क्वेश्चन 30 क्या बोलते हैं दोस्तों कि phenol react with zinc dust. दोस्तों फिनोल को अगर हम जिंक डस्ट से क्या करें, रिएक्ट कराएं तो क्या होगा आपके पास, क्या आएगा, benzene, toluene, zinc phenoxide, acetylene. तो आता है आपका दोस्तों, आता है आपका जिंक फिनोल होता है, OH का ग्रुप होता है दोस्तों, OH का ये ऐसा कुछ होता है, जिंक, सॉरी मेरे थोड़ी ड्राइंग खराब है, ये बेंजीन के ऊपर OH का ग्रुप अटैच होता है और जिंक के साथ अगर रिएक्ट करा तो आपका जिंक ऑक्साइड बन जाता है, मैं और शायद हाइड्रोजन, और आपका बन जाता है ए जिंक ऑक्साइड बन के यहाँ पे हाइड्रोजन अटैच हो जाएगा और ये आपका ये बन जाएगा benzene, result in benzene. So option A is the right answer for question 30, ठीक है। फिर आते हैं दोस्तों azolla. Azolla use in cultivation of wheat, sorghum, rice, pearl millet. दोस्तों अजोला है वो किस में होता है दोस्तों, Present in the rice. Rice के अंदर हम यूज करते हैं अजोला। अजोला बायो फर्टिलाइजर के यूज में यूज होता है। अगर हम अपने इसको किसको लाइव स्टॉक के लिए फीड में भी यूज होता है, ठीक है। Azolla use in the rice, ठीक है। फिर आते हैं दोस्तों which of the following offer the least liquidity, सबसे लीस्ट लिक्विडिटी किसकी होती है? तो treasury bill, immobile property, bill of exchange, bill चाहिए। दोस्तों सबसे लीस्ट होती है इमूवेबल प्रॉपर्टी, यानी कि जो फिक्स्ड कॉस्ट होती है, जो इमूवेबल प्रॉपर्टी होती है वो सबसे लीस्ट लिक्विड होती है, ठीक है। फिर हो गया, और बाकी जो बचा, अगर एक क्वेश्चन कई बार आता है कि अगर लिक्विडिटी ऑर्डर में कुछ अरेंज करने को दिए ना तो कैसे अरेंज कर पाओगे, तो दोस्तों उसमें सबसे फर्स्ट सबसे ज़्यादा लिक्विड होता है कैश। फिर होते हैं आपके जो मार्केटेबल सिक्योरिटी होते हैं, जैसे कि स्टॉक्स हो गए, आपके ट्रेजरी बिल्स हो गए, ये सब इसमें काउंट होते हैं। फिर आते हैं आपका अकाउंट रिसीवेबल, ठीक है। फिर जो आपके पास इन्वेंट्री होती है, जो आपके पास थिंग्स वगैरह होती हैं, ठीक है, इन्वेंट्री और फिक्स्ड असेट, और सबसे जो इससे भी फिक्स्ड असेट से भी जो लिस्ट लिक्विड होती है वो होती है गुडविल, ठीक है। तो दोस्तों गुडविल फिक्स्ड असेट से भी लेस लिक्विड होती है। और यहाँ पे जो हम देखा जा रहा है कि least liquidity out of this is immovable property, यानी कि फिक्स्ड प्रॉपर्टी, ठीक है। इस कंसेप्ट में इतना ही था। और फिर आते हैं दोस्तों एपीडा। एपीडा की इन्होंने बोला कि क्या बोलते हैं इसको, एपीडा की आप फुल फॉर्म बता दीजिए। एपीडा जनरली क्या होता है दोस्तों, ये ना प्रोडक्ट जो Agriculture जो प्रोडक्ट है उसको एक्सपोर्ट की एक अथॉरिटी होती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है कि agriculture and process food product export development authority, aquaculture no, agricultural and processed food product आपकी एक्सपोर्ट डेवलपमेंट अथॉरिटी, यानी कि APEDA is agriculture and processed food product export development authority is APEDA. इसको कब बनाया गया दोस्तों? इसको बनाया गया था 1986 में, ठीक है। और जो अगर इसकी बात करें कौन से एक्ट के, ये का जो एक्ट था उसका क्या नाम था, जो एपीडा एक्ट था ना दोस्तों वो 1985 का। यहाँ पे कंफ्यूजन मार देते हैं, हम बोलते हैं कि 1986 में तो एक्ट भी इसका 1986 में आएगा, नहीं, एपीडा जो एक्ट है वो 1985 का है। और जो इसके जो कब आई थी एक्शन में, ये था 1986 में। और ये एक क्वेश्चन आया था जो मैंने शायद MARKETING या किसमें क्या है, जो दोस्तों एक और बात बता दूं, जो NSCL की जितनी मैंने अपने जो क्वेश्चन पेपर डाले हुए हैं वो सब में ऐसे कहीं ना कहीं ना क्वेश्चन रिपीट हो रखे हैं, एक फैक्ट बता रहा हूँ आपको। तो यानी कि जो क्वेश्चन आएगा आपके पास, जो भी आने वाले जो एग्जाम होंगे उसमें वो कहीं से भी उठा क्वेश्चन है, या तो आपको MT marketing का दे देंगे या आपको ट्रेनिंग Agriculture दे देंगे। तो अगर आप MARKETING का भरे हो तो यानी कि आप सबका कवर कीजिए, ऐसा नहीं कि सिर्फ MARKETING का देखिए, सबका देखिए, ठीक है। ये जनरल इन्फॉर्मेशन है जो मैंने अपने आप खुद ऑब्जर्व की है कि हाँ भाई, अगर आप बंदे अगर मान के चलिए कि आपने इस समय रिवाइज करिए ना, तो आधे से ज़्यादा आपका जो syllabus है और जो क्वेश्चन है वो भी आपका कवर हो जाएंगे, ठीक है। तो उसके बाद अब आते हैं पॉइंट पे कि एपीडा जो एक आते हैं दोस्तों, ये ना ऑर्गेनिक जो प्रोडक्ट है उसको एक्सपोर्ट करती है, इसका जो ब्रांड नेम होता है वो पूछा गया था एक जगह पे, तो उसको बोलते हैं हम इंडिया ऑर्गेनिक्स। क्या दोस्तों, India Organics is the brand name for the APEDA product, जो ये प्रोडक्ट एक्सपोर्ट करती है, ठीक है।
फिर दोस्तों in onion smell occur due to presence of sulphur, phosphorus, ferrous, calcium. दोस्तों जो सल्फर होती है ना दोस्तों, जो ऑनियन की जो होती है उसमें जो स्मेल होती है वो होती है सल्फर। और जो ऑनियन जो पंजेंसी होती है, मैंने जो पंजेंसी स्मेल वही पंजेंसी, ठीक है। और ये इसका अगर पूरा पूरा नाम बताऊं मैं, अगर सल्फर जो कंपाउंड होता है वो है एलाइल प्रोपाइल डाई सल्फाइड, ठीक है, ये ध्यान रखिए, allyl propyl disulphide is the name of the जो केमिकल है जिसकी वजह से ऑनियन पंजेंसी या ऑनियन की जो स्मेल होती है। इसके अलावा एक और होता है दोस्तों, ऑनियन में जो एंटी फंगल होता है वो भी एक सबस्टांस होता है। जो ऑनियन में एंटी फंगल सबस्टांस है वो होता है आपका कैटेचोल, CATECHOL, ठीक है। और ऑनियन की बात करें, अगर थोड़ा सा अगर मैं जीपीबी की तरफ लेके जाऊं तो onion is a good example of the protandry. जो एंड्रीशियम है, जो इसका एंड्री, ठीक है, जो आपका मेल प्रोडक्ट जो आपका वो है वो इसमें पहले डेवलप होगा। और इसके अलावा यार एक और उसकी बात करूँ तो protandry also seen in the maize and I think protogyny is seen in the bajra, या बाजरा या सोरगम, कंफर्म कीजिएगा, बट मेज is sure की प्रोटोएंड्री होती है और ऑनियन में भी प्रोटोएंड्री आपको देखने को मिलती है। ये सब एक ही क्वेश्चन में आपको कंसेप्ट देखने को मिले, इसलिए बोलता हूँ दोस्तों वन क्वेश्चन मैनी कंसेप्ट। और ऑनियन की बात करें और गार्लिक की बात ना करें, ऐसा कभी हुआ है? नहीं हुआ भाई। तो गार्लिक की जो स्मेल होती है उसमें भी दोस्तों सल्फर के कारण होती है, बट उसमें जो प्रोडक्ट होता है वो होता है allyl methyl di, sorry di नहीं होता यहाँ पे, सल्फाइड ही होता है, एलाइल मिथाइल सल्फाइड AMS और अलाइल मिथाइल सल्फाइड। और गार्लिक में भी होता है, जैसे आपका जो एंटीबैक्टीरियल सबस्टांस है उसको बोलते हैं हम एलिसिन, और एक होता है एलिन। एलिन होता है दोस्तों सोल्यूबल अमीनो एसिड होता है, और जो एंटीफंगल एंटीबैक्टीरियल सबस्टांस होता है जो गार्लिक में होता है वो है एलिसिन, ठीक है। यहाँ से आपको ऑनियन गार्लिक का कंसेप्ट पता हो गया, इसलिए बोलते हैं दोस्तों वन क्वेश्चन मैनी कंसेप्ट, आपको भी पता होना चाहिए, इसी हिसाब से पढ़िए, आपकी रिवीजन सबसे बेस्ट होगी, यही तरीका पढ़ने का, ठीक है। फिर आता है दोस्तों principle of the diminishing return explain, product product, factor product और फैक्टर रिलेशनशिप और फैक्टर प्रोडक्ट, इनपुट इनपुट। दोस्तों इसका राइट आंसर है कि जो आपका फैक्टर प्रोडक्ट रिलेशनशिप है ना, प्रोडक्ट ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न दिखाता है। वो बोल रहा है कि डिमिनिशिंग रिटर्न बेसिकली बोलता क्या है, आपकी अगर डेफिनेशन नहीं पता होगी तो आपको पता लग जाएगा कि फैक्टर प्रोडक्ट है या फैक्टर फैक्टर है। तो फैक्टर प्रोडक्ट में जब आप बात करोगे डिमिनिशिंग रिटर्न की, तो उसमें क्या होता है कि इतना हमने इनपुट डाला बट जो प्रोडक्ट है वो डिक्रीजिंग आ रहा है, कम कम होता जा रहा है तो डिमिनिशिंग रिटर्न है, इंक्रीजिंग होता जा रहा है तो इंक्रीजिंग रिटर्न है। तो फैक्टर प्रोडक्ट रिलेशनशिप में आपका principle of diminishing return under means आपका कवर हो जाता है, ठीक है। और फिर आते हैं दोस्तों उसके बाद product product, factor factor, input और इनपुट इनपुट। दोस्तों अगर बात करें क्वेश्चन के, एक होता है कि how to produce, तो how to produce होता है कि आपका जो फैक्टर फैक्टर होता है ना, कहाँ गया थर्ड वाला, ये होता है how to produce, ये करता है how to produce को, ठीक है। प्रोडक्ट प्रोडक्ट का होता है कि आपका what to produce, ठीक है। और सिमिलरली अगर फैक्टर प्रोडक्ट की बात करूं वो होता है कि how much to produce, ठीक है। तो इसमें आपको पता लग गया कि क्या होता है। और एक होता है तो लीस्ट कॉस्ट कॉम्बिनेशन, ये किस में कवर होता है, ये इंपॉर्टेंट है। लीस्ट कॉस्ट कॉम्बिनेशन कवर होता है आपका फैक्टर फैक्टर में, ठीक है। और क्वेश्चन 35 डिमिनिशिंग रिटर्न पूछा है तो वो होता है question option 2 is the right answer for question 35। Then आता है दोस्तों क्वेश्चन 36। क्वेश्चन 36 में अगर बात करें तो आता है कि an economy where allocation is determined the operation by the operation of price mechanism is term as planned, mixed market और ट्रेडिशनल। दोस्तों वो है आपकी मार्केट इकोनॉमी, जो कि मार्केट फोर्सेस होते हैं वही आपका जो डिटरमाइन करते हैं प्राइस और उसी अकॉर्डिंग आपकी पॉलिसी सेट होती है। Then आता है कि merino is the breed of, दोस्तों ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, ये आपका शायद ट्रेनिंग Agriculture या MARKETING दोनों एक में आया है। और उनमें पूछा कि मेरिनो है, ये किस डायरेक्ट क्वेश्चन है कि मेरिनो किसकी ब्रीड है और इनमें से शीप की ब्रीड या इसकी ब्रीड कौन सी है, ठीक है। गोट, शीप, पिग, बुफेलो। दोस्तों इसका राइट आंसर है शीप। दोस्तों अराउंड वर्ल्ड, और दोस्तों मेरिनो होता है इसके जो होती है ये I think Spain की जो है नेटिव होती है, उसमें नेटिव पूछा था कि मेरिनो कहाँ कहाँ की नेटिव है, ठीक है। तो मेरिनो है शीप की ब्रीड होती है दोस्तों। और जो अराउंड अगर वर्ल्ड देखें तो 80% जो आपके वूल होते हैं वो मेरिनो से हम लेते हैं, ठीक है। फिर आता है APMC। APMC stands for, दोस्तों APMC का मतलब होता है Agriculture प्रोड्यूस MARKETING कमेटी। तो इसका मतलब है कि आपका wait wait I will change colour, थोड़ा सा आपको अच्छे देखने को मिले। हाँ, तो APMC का मतलब होता है कि आपका Agriculture प्रोड्यूस मार्केट कमेटी। तो इसका option 2 is the right answer. आगे रेडी, ठीक, तो ठीक है, option 2 is the right answer for question 38, means agriculture produce market committee is the right answer, APMC, ठीक है। फिर आता है दोस्तों अगर serious damage due to shoot and the fruit borer, shoot and the fruit borer से किसमें सबसे ना, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है दोस्तों, ये भी शायद ट्रेनिंग Agriculture में आया था, राइट। तो ये है कि ब्रिंजल में होता है, जो कि brinjal shoot and fruit borer बोलते हैं, बहुत उसमें बहुत ही आपको ज़्यादा शूट एंड फ्रूट बोरर का आपको देखने को मिलता है। और जो ओकरा, चिली, टर्निप्स हैं, इनमें तो जनरली थ्रिप्स, एफिड्स वगैरह आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। चिली थ्रिप्स होता है जो, वो सबसे ज़्यादा ही आपको क्या बोलते हैं उसमें डिवेस्टेटिंग पेस्ट होता है। The Bhadawari buffalo is identified by which one body colour. बोल रहे हैं कि जो भदावरी का जो बॉडी कलर है वो कौन सा है, black, copper, light black, grey. दोस्तों जो कॉपर कलर होता है वो होता है भदावरी बुफेलो का। और दोस्तों यहाँ से हो गया option 2 is right answer. और इसमें क्वेश्चन एक इंपॉर्टेंट बता दूँ आपको कि आप क्वेश्चन में आप पूछो कि सबसे हाईएस्ट फैट जो कंटेनिंग बुफेलो है वो कौन सी होती है दोस्तों, मिल्क में, ठीक है। तो मिल्क में सबसे हाईएस्ट फैट किस में होता है, सब बोलेंगे यार मुर्रा मुर्रा सब सुनना है, मुर्रा ऑप्शन दे दी तो सबके ऑप्शन कंफ्यूज हो जाते हैं। बट भदावरी बुफेलो होती है उसमें सबसे ज़्यादा आपको फैट देखने को मिलते हैं, नियरली 13% आपको जो फैट है वो भदावरी बुफेलो में देखने को मिलती है। ठीक है दोस्तों, यहाँ से दो ऑप्शन आपके मैंने, दो और क्वेश्चन आपके एक्स्ट्रा मैंने आपको करा दिए। ठीक है, और इसके अलावा अगर आपके ओरिजिन की बात करें, नेटिव की बात करें, तो nearly I think Etawah is the right option और नेटिव ये कंफर्म कर लीजिए, I am not sure about, but मेरे को लग रहा है कि इटावा या यूपी, जो यूपी में जो इटावा है वही इसका नेटिव है। ठीक है, और आज के सेशन में इतना ही, बने रहिए दोस्तों। आज के सेशन में हम अंत करते हैं और जल्दी कल आपको मिलूंगा आपको न्यू सेशन के साथ, इसी क्वेश्चन पेपर की फिर से आगे जो है प्रोसीडिंग की जाएगी। और ठीक है दोस्तों, like share subscribe my channel and don't forget to press the bell icon too दोस्तों। ठीक है, thank you very much.